उत्राखन के प्रशेद लोग गायक पदमस्री से सशोभित जागर समराट प्रीतम भरत्वान जब भी कोई अपनी नहीं रचना लेकर आते हैं तो इनके श्रोता इनकी रचनाओं को बड़े आनंद के साथ सुनते हैं उत्राखन के लोग संगीत के छेत्र में इनका योगदान मील का पत्थर है यहां के जागर पवारू को देश दुनिया में इनुने अलग पहचान दिलाई है और लोग संगीत की खुश्वू पूरे देश दुनिया में फैलाई है वैसी तो आप सभी जानते हैं होली का इखास तियोहार है और सबी लोगों ने अपने तरहा-तरह के गीत इस खास अवसर पर दर्शकू के लिए पेश किए लेकिन जागर समराटी ने इस खास अवसर पे एक ऐसा जागर पेश किया है जिसके बाद होली की खुश्यां दौगनी हो गई है जी हाँ आपको बता देख रजी पिल्म्स के बैनर तले नया जागर चौरंगी नाथ रिलीस हो गया है इस जागर को सुनने से पहले आप अपने आसपास की जगा को खाली करते क्योंकि इसको सुनने के बाद आप अपने पैरू को रोक नहीं पाएंगे और जम कर नाचने लग जाएंगे धोल दमाओ की थाप और जागर समराट की आवास इस जागर में अलग ही जादू बिखेर रही बसली याल की पुस्तक दादा जी का नाग से चौरंगी नाथ कथा को लिया गया है जागर समराट ने इस कथा को जागर साली में तियार किया है रजीत सिंगने से शानदार संगीत दिया है बता दे कि भारत में गुरु से ही गुरु प्रथा का काफी प्रचलन रहा है इस धर्ती पर कई गुरु ने जन्म लिया है जो कई सिध्यों के ज्याता रहे है नवनाथु में गुरु गोरखनाथ का नाम आता है जिनके चेले या कहें शिर्षय गुरु चौरंगीनाथ रहे गुरु चौरंगीनाथ का मंदिर उतरकाशी में लेकिन एक राजकुमार क्यों गुरु चौरंगीनाथ बना इसकी पूरी कहानी आपको रजीत विंस के बैनर तले रिलीज हुए प्रीतम भरत्वान के जागर में सुनने को मिलेगी भाई इस होली के अफसर पर जब मैंने ये जागर सुना तो मेरी खुश्यान दौबनी हो गई है आप किस बात का अंतजार कर रहें अपने परिवार के साथ होली मनाईए और इस जागर का भी आनन दीजिए तो चलिए आज के लिए वस इतना ही और एक बार पुना आपसरी दर्शकों को हिलीवुड परवार की और से होली की हारदिक शुब काम नहीं